मॉर्निंग गाइस उठने का मन नहीं हो रहा पर उठना पड़ रहा है।
उठना तो पड़ेगा क्योंकि आज है एग्ज़ाम है है ना?
एग्ज़ाम है।
हाँ अच्छे से करना, ठीक है? चलो उठ जाओ फटाफट से। वेदांश उठ जा, वेदांश की तो नींद ही नहीं पूरी हो रही। उठो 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 जल्दी, चलो।
गुड मॉर्निंग। तो यहाँ पर मैं तैयारी कर रही हूँ बच्चों के टिफ़िन की और आज जो है टिफ़िन में बच्चों के लिए जाएगा आलू के पराठे। और जब मैं उठी थी ना तो उसके बाद से ही मैंने ये सारी तैयारियाँ करके रख दी थी और vlog थोड़ा सा मैंने लेट शूट किया है क्योंकि जब कभी मुझे ऐसा लगता है ना कि मुझे थोड़ा सा लेट हो जाएगा, कहीं ऐसा ना हो कि व्लॉगिंग के चक्कर में बच्चों को स्कूल के लिए लेट हो जाए, तो फिर मैं कुछ तैयारियाँ जो है पहले ही कर लेती हूँ। मैंने जो है आलू को बॉईल कर लिया था, उसमें सिंपल से जो मसाले होते हैं ड्राई मसाले वो ऐड किए, थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड की है और बस उनके लिए गर्मा गर्म पराठे बनाने शुरू कर दिए हैं। और फाइनली जो है मैंने घी मंगवा लिया था, आपको याद होगा मैं बता रही थी कि घी जो है ख़त्म हो गया है, तो इस बार ना मैंने कंट्री डिलाइट का घी मंगाया है। अच्छा पहले ही बता दूं, कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है ये। कंट्री डिलाइट का मैंने बहुत ज़्यादा सुना था तो मैंने सोचा क्यों ना मैं एक बार ट्राई लेती हूँ इस वाले घी का। और हम लोग जैसे नॉर्मली घी लेते हैं ना, अमूल का या पतंजलि का जो भी घी हो, तो उसमें क्या होता है ना कि वो इतनी अच्छी खुशबू नहीं आती है, कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि थोड़ी बहुत मिलावट है। लेकिन यकीन मानिए ये जो कंट्री डिलाइट का घी मैंने लिया ये इतना अच्छा घी है ना, अगर आप इसे नॉर्मल मतलब पराठों के साथ अलग से भी खाएंगे ना तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और मुझे तो ये थोड़ा सा सस्ता ही मिल गया था तो इसलिए मैंने इसे जल्दी से ख़रीद लिया। मतलब आप ये लगा लीजिए कि फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टी की रेंज में मुझे ये एक लीटर से थोड़ा सा कम मिला। तो क्योंकि मैंने शायद फ़र्स्ट ऑर्डर कराया था ना कंट्री डिलाइट से, इस वजह से मुझे ये थोड़ा सा सस्ता मिला है। अगर आप लोग भी ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, घी बहुत अच्छा है। अच्छा यहाँ पर जो है ना मैंने जल्दी से पराठे बना लिए हैं और उसके बाद जो है मैं यहाँ पर बच्चों को रेडी करने लगी हूँ। तो बस वंशिका की मैंने चोटी कर दी है, अब बच्चे अपना नाश्ता कर लेंगे। तो वही होता है, जिस दिन इनका मन होता है उस दिन ये अच्छे से नाश्ता करके जाते हैं और जिस दिन इनका मन नहीं होता है ना उस दिन ये सिर्फ फ्रूट खा कर जाते हैं।
बैट लेके जाएगा क्या स्कूल में?
हाँ तो ओ हाँ तो गेम्स का पीरियड ले जा सकता हूँ मैं सच्ची में।
नहीं बेटा नहीं, बहुत भारी है ये, नहीं ले जाना,
नहीं। बच्चे ऐसे हाथ में पकड़ के लाते हैं।
नहीं ले जाना, आज एग्जाम है, आज भी इसको गेम्स करने हैं ना।
अरे तीन पीरियड आएंगे, मैथ जीरो मैथ्स और इंग्लिश।
अच्छा
गेम्स उसके बाद आता है एकदम।
चलो जल्दी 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 करो,
मेरे को मजे उसमें मैं आपकी सारी देख लेता हूँ, ये पर्स के ऊपर है तो छोड़ दो, रहने दो।
बाय।
अरे मम्मी मेरे क्या
ये लो। चलो बाय। अच्छे से करना exam. Hello everyone, good afternoon and welcome back to my new vlog. दोपहर के ना दो बज चुके हैं और मैं अभी तक जो है लंच की तैयारी कर रही थी। आज लंच बनाने में हो गया बहुत ज़्यादा लेट, ढाई बजे तक बच्चे भी आ जाएंगे और अभी तक कुछ भी नहीं बनाया है, तो बस उसी की तैयारी चल रही थी अभी तक। यहाँ पर आज मैं बनाने वाली हूँ नाल बड़ी की सब्ज़ी। तो चलिए आपको दिखाती हूँ पहले नाल बड़ी होती क्या है। तो ये ना नाल बड़ी होती है, मतलब कि जो अरबी होती है ना उसके जो बीच के डंडे होते हैं उसको और उड़द की दाल के कॉम्बिनेशन से ये बड़ी बनती है। और इसको हम लोग बनाते हैं इस तरीके से आलू के साथ। तो आलू को जो है मैंने सिलबट्टे में अच्छे से कूट लिया है और इसको करीब 10 मिनट तक भिगाना पड़ता है गर्म पानी में। और साथ में मैंने यहाँ पर थोड़ा सा जो लहसुन है ना उसको भी क्रश कर लिया है, क्योंकि लहसुन का टेस्ट जो है इसमें बहुत अच्छा लगता है। तो बस इसको मैं बनाऊंगी और आप सेम मेथड से जो मूंग की दाल की बड़ी होती है वो भी बना सकते हैं और एक पंजाबी वाली बड़ी आती है ना उड़द वाली, वो भी बना सकते हैं। तो चलिए फटाफट से जो है बनाना शुरू करते हैं और इसको हम लोग बनाएंगे अपनी आयरन की कढ़ाई में। तो चलिए फटाफट से जो है आधा घंटे का टाइम है, अभी आधा घंटे में मुझे लंच तैयार करना है, तो जल्दी से जो है बनाना शुरू करते हैं। पहले हमें ना ये जो बड़ियाँ होती है ना इसको फ्राई करना होता है और आप मूंग की दाल की जो वड़ी होती है ना वो भी सेम तरीके से बना सकते हैं। और यहाँ पर देखिए वड़ियों को मैंने पहले निचोड़ लिया है क्योंकि इसको हमें फ्राई करना है। तो जैसे ही तेल गरम हो जाएगा ये उड़द दाल बड़ी हम इसमें डाल देंगे और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक जो है भूनेंगे। और जैसे ही गोल्डन ब्राउन हो जाएगी मैं इसको निकाल लूँगी अलग से बर्तन में। और ये इतनी टेस्टी लगती है ना, इसके साथ चाहे आप चावल खा लीजिए चाहे रोटी खा लीजिए, बहुत ही अच्छी होती है। और सबसे बड़ी बात पता है क्या है कि ये घर पे बनी हुई बड़ी है, ये मेरी ससुराल से आई थी तो आज मैं इसको बना रही हूँ। अच्छा यहाँ पर देखिए बड़ी गोल्डन ब्राउन हो गई है तो मैंने बस अभी इसी तेल में तड़का लगा देना है। तो मैंने थोड़ी सी राई ऐड कर दी है और मैं इसमें एक ही टमाटर डालने वाली हूँ, क्योंकि एक तो आ, किसी भी सब्ज़ी में ना ज़रूरत से ज़्यादा टमाटर अच्छे नहीं लगते हैं। हाँ अगर राजमा छोले हों तो बात अलग की होती है, लेकिन इस तरीके की सब्ज़ी का ना एक अपना अलग टेस्ट होता है, तो कम ही टमाटर ऐड करने चाहिए। तो मैंने एक छोटा टमाटर ऐड किया है। उसके बाद जो लहसुन क्रश किया हुआ था उसमें हल्का सा पानी डाल के उसको भी ऐड कर दिया और जितने भी ड्राई मसाले होते हैं वो सब इसमें डाल दिए हैं। इन टमाटरों को थोड़ा सा हमें गलाना है कि अच्छे से ये गल जाएं और उतनी देर में मैंने यहाँ पर पानी रख दिया है गरम करने के लिए, क्योंकि बड़ी की सब्ज़ी में हम गरम पानी ऐड करेंगे। तो देखिए टमाटर कितने अच्छे से गल चुके हैं, मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका था। मैंने इसमें बड़ी और आलू जो है ऐड कर दिए हैं और अच्छे से मिक्स किया है। तो सबसे पहले तो मैं इसमें वो बड़ी वाला जो पानी है ना वो यूज़ करूँगी और उसके बाद इसको थोड़ा सा ढक दूँगी। अब ये थोड़ा सा पकेगा, इतनी देर में जो है चढ़ा लेते हैं चावल। तो बस अभी अभी मैंने ये चावल का जो पैकेट है वो मंगवाया था और इस बार मैंने इंडिया गेट के जो बासमती राइस होते हैं ना वो मंगाए।
और ये वाले राइस बहुत अच्छे, थोड़े से कॉस्टली तो हैं, लेकिन इनकी खुशबू भी बहुत अच्छी है और इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा है। तो बस अभी जो है मैं चावल भी चढ़ा दूँगी। तो दोपहर का खाना ना थोड़ा सा ईजी होता है ना, एक गैस पे दाल बना दो, एक गैस पे चावल बना दो तो जल्दी से जो है बन जाता है। पराठे बनाए थे ना तो थोड़ा सा घी कटोरी में बच गया था, मैंने उसमें हल्का सा गर्म पानी डाल के और चावलों में ही वो पानी ऐड कर दिया है। और इधर ये जो बड़ी है इसमें हम अभी इतना पानी डाल देंगे जितना कि हमें चावलों के साथ खाने के लिए लगेगा।
तो यहाँ पर साग जो है वो मैंने फ्राई कर दिया है। अच्छा, हमारे यहाँ ना साग ही बोलते हैं, जैसे नाल बड़ी का साग हो गया और जो हरा वाला साग होता है उसे भी साग बोलते हैं। मतलब इस तरीके की कुछ भी वो सब्जी होती है ना उसे साग ही बोला जाता है। तो साग मैंने कर दिया है फ्राई, इधर जो है चावल चढ़ा दिए हैं। और पता है क्या हुआ, साग फ्राई करने के बाद मैंने चावल देखे तो चावल ख़त्म हो चुके थे। फिर मैंने फटाफट से जो है ज़ेप्टो से चावल ऑर्डर कराए। बस यही फ़ायदा होता है इन चीज़ों का कि 10 मिनट के अंदर जो है चीज़ घर पे हो जाती है। ये सारी चीज़ें ना इमरजेंसी के लिए अच्छी है, मतलब अगर एकदम से कुछ चीज़ ख़त्म हो गई है और आप पे नहीं टाइम है, आप शॉप पे जाओ तो आप तुरंत से जो है ऑर्डर करा लो। तो फटाफट से मैंने चावल भी ऑर्डर कराए और बस चावल भी चढ़ चुके हैं। अभी यहाँ पर साग भी जो है बन जाएगा 5-7 मिनट में और बच्चे भी अभी आने वाले हैं, गए हैं बच्चों को लेने के लिए। बस अभी 2-3 मिनट में वो भी आ जाएंगे। तब
जब तक हमारी वीडियो बनाने लग जाते हो आते ही हैं
और भाई आ गया स्वाद।
पापा ने
अच्छा पहले ये बताओ एग्जाम कैसा रहा?
भाई मेरा एग्जाम तो बहुत सही था।
वो तो बेटा रिजल्ट बताएगा, है ना?
हाँ ये रिजल्ट कहाँ से आ जाता है बीच में?
जहाँ से एग्जाम आते हैं वहीं से रिजल्ट भी आता है।
रिजल्ट बीच में नहीं आना चाहिए।
आना चाहिए। तेरा कैसा रहा?
मेरा भी अच्छा रहा।
अच्छा रहा? इतने तो उदासी से क्यों बोल रहे हैं?
अब वो तो अब वो तो रिजल्ट ही बताएंगे।
रिजल्ट बताएगा।
मतलब उतना भी बुरा नहीं है।
और अच्छा भी नहीं गया ना मतलब?
अच्छा गया है, क्यों नहीं गया?
आ,
मैं सीधे आप लोगों से शाम को मिल रही हूँ। तो दोपहर में हम लोगों ने लंच किया, थोड़ा सा रेस्ट किया और बस अभी जो है ना इस समय बच्चे दोनों ट्यूशन में थे। अभी टाइम बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है, लेकिन वही है कि अंधेरा जल्दी हो जाता है तो लग रहा है कि कितनी रात हो गई है। और अभी मैं लगाऊंगी कपड़े। तो कपड़े ना मुझे शाम को लगाना अच्छा लगता है। रीज़न ये भी है कि सुबह ना हमारे पास बहुत सारे काम होते हैं ना, तो कपड़े धुलने का काम ये रहता है कि अगर आप शाम को ही कपड़े धो के रख दोगे, चाहे बेशक आप उसे नेक्स्ट डे सुखाइए, तो ये रहता है कि एक काम थोड़ा सा कम रहता है। कपड़े जो है मैंने लगा दिए हैं, बहुत ज़्यादा कपड़े नहीं थे, मतलब दो बार मुझे मशीन लगानी पड़ेगी। और जब तक कपड़े धुलेंगे तब तक जो है मैं अपनी शाम की पूजा कर लूँगी और उसके बाद जो है मैं फिर आगे की तैयारी करूँगी।
पर जो है मेरी पूजा हो चुकी है और अब मैं चलूँगी किचन में। अच्छा आज हुआ ये कि वंशिका के पापा ने शाम को जो है ना सब्ज़ी बना दी थी मटर की तो वो एक सब्ज़ी वाला काम जो है मेरे लिए बहुत आसान हो गया था। और पता है क्या हुआ, उन्होंने छील भी दिए थे मटर खुद से ही तो वो भी थोड़ा सा इजी हो गया था। अभी मुझे सिर्फ आटा गूंदना था और जो है रोटी बनानी थी। हालाँकि कहने के लिए होता है कि सिर्फ आटा गूंदना रोटी, उसके बाद और भी बहुत सारे काम होते हैं, लेकिन ये है ना कि शाम के टाइम पे अगर एक आधा कामों की हेल्प मिल जाए ना तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ पर आटा मैंने गूंद दिया है और अब मैं इसको जो है सेट होने के लिए रख दूँगी।
तो जी रात के बज गए हैं ठीक नौ, डिनर वगैरह बन चुका है, आधा अधूरा आधा अधूरा रहता है। अभी मैंने रोटियां नहीं बनाई है, लेकिन बच्चों ने खाना खा लिया है। और मटर की सब्ज़ी देखी तो वंशिका के पापा ने आज सब्ज़ी बनाई थी, तो इन्होंने साफ मना कर दिया हम नहीं खाएंगे मटर की सब्ज़ी। तो मैंने इन दोनों के लिए जो है ना चावल फ्राई किए थे, तो इन्होंने वही जो है जीरा राइस खा लिए। अब हो गई है सोने की तैयारी, तो सोने नहीं जाते बस।
टॉफी खाना हम नहीं भूलेंगे।
है नहीं, टॉफ़ी तो खा लो, ये टॉफ़ी तो अच्छी है। तो बस अभी इनकी हो गई है सोने की तैयारी। और सोने के लिए ये तब जाते हैं जब थोड़ी सी डांट पड़ती है, तो वेदांश को ना फिर अच्छी नींद आती है ना। डांट खाने के बाद वेदांश बोलते हैं मेरे को थोड़ी सी अच्छी नींद आ जाती है मम्मी। चलो ये ये लग जाएगी वेदांश।
दे रहा हूँ।
और कल इनका पेपर है, नाइन थर्टी इनका टाइम है, नाइन थर्टी तक इनको सोना होता है किसी भी हाल में, इसीलिए जो है नौ बजे तक मैंने इनको डिनर वगैरह करवा दिया है। और मैं आपको सब्ज़ी दिखाती हूँ वंशिका के पापा ने जो बनाई है। और ये देखिए मटर की सब्ज़ी बनाई है, बिल्कुल मटर मसाला होती है ना, बिल्कुल सूखी सूखी सी सब्ज़ी। और यहाँ पर मैंने थोड़े से चावल फ्राई किए थे, तो थोड़े से बचे हुए हैं, इनको खा लेंगे अभी। और जब हस्बैंड लोग किचन में काम करते हैं तो किचन की हालत कुछ ऐसी सी रहती है। देखिए ये पूरी किचन की हालत ख़राब है और सिंक में खूब सारे बर्तन भी रखे हुए हैं जो कि मुझे अभी धोने हैं। तो चलिए पहले इनको जो है सुला के आ जाती हूँ। हो जाओ फटाफट से।
मूड नहीं है।
आज पंखा चलाने की ज़रूरत है दीदी।
नहीं नहीं आज फैन नहीं चलाना, ठंडा है आज।
अरे हम आजकल एक दो स्पीड में
ठंडा नहीं लग रहा है?
लग तो रहा है।
चला लेते हैं ना।
नहीं बेटा आज ठंडा है, आज मत चलाओ नहीं तो बीमार हो जाओगे।
आज वैसे भी ठंड है।
ठीक है चलो सो गुड नाइट।
मम्मी वो पर्दा तो खोल दो।
हाँ जी पर्दा क्यों यार, ये लो भाई इनका पर्दा हल्का सा खोल देते ताकि रोशनी आती रहे, है ना।
ऐसी।
अंधेरे में डर लगता है।
हाँ इसको मेरे को तो नींद भी नहीं आती अंधेरे
चलो कोई नहीं, मैं बाद में लगा जाऊंगी, तुम लोग सो सो जाओ, सो, मैं लाइट ऑफ कर रही हूँ, सो गुड नाइट।
बिना अंधेरे के तो नींद नहीं गुड नाइट।
चलिए जी लाइट कर देते हैं बंद।
सुलाने के बाद ना मैं सीधा किचन में आ गई थी और यहाँ पर ये जो चावल की कढ़ाई है ना, सबसे पहले मैं इसको खाली करूँगी। अच्छा यहाँ पर मेरी प्लानिंग ये थी कि मैं ना बर्तन धो देती हूँ पहले, फिर मैं रोटी बनाऊँगी, क्योंकि ज़्यादा तो बनानी नहीं थी, सिर्फ वंशिका के पापा के लिए बनानी थी, मेरे लिए थोड़े से चावल थे। फिर मैंने सोचा कि अगर मैं अभी बर्तन धो भी दूँगी तो कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि थोड़े से बर्तन फिर और निकल ही आएंगे, मुझे पानी में दोबारा से हाथ डालना ही पड़ेगा। तो फिर वही है कि प्लान बदल के रोटियों पे शिफ्ट हो गया। तो यहाँ पर मैं बनाऊंगी जल्दी से गर्मा गर्म रोटी।
और कभी-कभी ना आप इतने ज़्यादा परेशान हो जाते हो ना इन बर्तनों को देख के। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ, आज पूरे दिन में मैंने चार से पाँच बार के बर्तन धोए होंगे। और सर्दियों में ना थोड़ा सा आफत भी आती है बर्तन धोने में ना, और बार बार जब आप एक ही काम को तीन से चार बार करते हो ना तो इतना ज़्यादा गुस्सा आता है ना। अच्छा ये कभी-कभी होता है, तो आज मेरे साथ ऐसे ही हो रहा था, मुझे इतना गुस्सा आ रहा था ना, और उसी वक्त आ गया मेरी बहन का फ़ोन। तो मैंने उसे बोला क्या कर रही है, तो बोल रही है मैं बर्तन धो रही हूँ और मैं बर्तन धो धो के परेशान हो गई। तो हम दोनों आपस में ऐसी बातें कर रहे थे कि ऐसा लगता है हमने ना शादी ही इसीलिए की है, यही सब काम करने के लिए, बर्तन धोने के लिए, क्योंकि ये बर्तन जो है ना ख़त्म ही नहीं होते। और यहाँ पर देखिए मैंने क्या किया ना कि खाना भी नहीं खाया, सबसे पहले जो है मैं अपने ये बर्तन धोने लग गई थी। तो मैंने गीज़र ऑन कर लिया है और बस मैं जल्दी से ये बर्तन धो रही हूँ। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है जो बड़े-बड़े से बर्तन होते हैं ना इनको वॉश करने में, बट वही है कि कौन करेगा, करना हमें ही पड़ेगा, नेक्स्ट डे के लिए भी नहीं छोड़ सकते। तो फिर किसी तरीके से हिम्मत करके मैंने ये वाले बर्तन जल्दी से धोए। बर्तन धोने के बाद फिर अपना वही काम हॉब क्लीन किया, पूरी किचन क्लीन करी और उसके बाद जो है मैं जमाऊंगी दही। तो ये दही जमाने का जो है मेरा लास्ट का काम रहता है। अच्छा शाम को दूध भी जो है आया था, एक लीटर मैंने मंगवाया था सिर्फ, लेकिन पता क्या हुआ कि बच्चों ने दूध ही नहीं पिया, उन्होंने बोला आज हमें नहीं पीना है, तो बस मैंने सारे दूध की यहाँ पर जो है दही जमा दी है, क्योंकि दही जो है खाई जाती है। तो बस ये हो गया है मेरा आखिरी काम और इसी के साथ करती हूँ वीडियो का एंड। वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक ले bye bye and take care.